दुधारू पश्यो को खरीदिते समय पश्यू पालगों के मन में कई तरह के प्रश्ण होते हैं अच्छे पश्यू का चुनाव किस तरह किया जाए ये एक जटिल प्रश्ण है इस काम को करना इतना सरल नहीं है अच्छे नसल के दुधारू पश्यो भी जो देखने में सही आकार के हो अंधर से कंजोर हो सकते हैं दूद देने की छमता सिर्फ वन्ष पर ही नहीं बलकि अन्यकार को पर भी निर्भर करती है इसलिए दुधारू पश्यो के चयन या खरीदारी करते समय उसके नसल, दोश, स्वास्त, प्यांत आधी का ध्यान रखा जाना चाहिए चलिए आज हम आपको बताते हैं कि कैसे पश्यो पालक निमन तरीकों के सहारे अच्छे दुधारू पश्यो का चुनाओ कर सकते हैं दुधारू पश्यो को खरीदेते समय उसके शारेरिक बनावट का खास ख्याल रखा जाना चाहिए जैसे तिक्योने अकार की गाय अधिक दुधारू होती है इसकी पहचान के लिए उसके सामने खड़े होकर उसका आंकलन करना चाहिए गाय का अगला हिस्सा पतला और पिछला हिस्सा चौड़ा दिखाई दे और शरीर के तुलना में गाय के पैर एवं मू माते के बाल अगर छोटे हो तो ऐसी गाय आमतोर पर अधिक दुधारू होती है ध्यान रहे कि दुधारू पशु की चमड़ी चिकनी, पतली और बड़ी होती है आखे साफ और चमकीली होती है अयन पूर्ण रूप से विक्सित होती है धनों और अयन से दूध देनी की चमता का अंदाजा लगाया जा सकता है धन और अयन पर पाई जाने वाली दुध शिराओ की उभरे और तेड़े मुडे होने का मतलब है पशु अधिक दुधारू है ध्यान रहे कि दूध दोहन के उपरान धन को पूरी तरह से सिकुड जाना चाहिए दुधारू पश्यों में सदेव दूसरे अत्वा तीसरे ब्यानत को अधिक महत्व देना चाहिए क्यूंकि ऐसे पश्यों अपनी पूरी छमता के अनुरूप दूध देते हैं ग्यक्राम लगबख साथ ब्यानत तक चल सकता है अगर दूसरे तथा तीसरे ब्यानत के वक्त पश्यों एक महा ब्यावी हुई हो तो और बढ़िया है इससे मारा पीडिया अत्वा बचडी मिलने की उम्मीद और बढ़ जाती है जब हविश्य के लिए एक पूंजी ही है तो इसी तरह की अन्य खबरों के लिए जोड़े रहिए क्रिशी जागरन के साथ इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ धन्यवाद